नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ajayastromoneyguru पर। मैं राहुल और आज हम बात करेंगे गेहूं की कीमतों में हाल ही में हुए सुधार के बारे में। फ्लो मिलों की मांग के चलते शुक्रवार को लगातार तीसरे दिन दिल्ली में गेहूं की कीमतों में पाँच रुपये का इजाफा देखा गया है। लॉरेंस रोड पर राजस्थान और उत्तर प्रदेश के गेहूं के दाम अब पाँच रुपये बढ़कर 2680 से दो रुपये प्रति क्विंटल हो गए हैं। इसी तरह मध्य प्रदेश और राजस्थान के गेहूं के दाम भी पाँच रुपये बढ़कर 2680 से दो रुपये प्रति क्विंटल बोले जा रहे हैं। केंद्र सरकार ने ओएमएसएस के तहत अगस्त से गेहूं की बिक्री शुरू करने की घोषणा की थी, लेकिन अब तक मिलों को इस बारे में कोई सूचना नहीं मिली है। इस कारण बाजार में अनिश्चितता का माहौल बना हुआ है और मिलर सिर्फ जरूरत के हिसाब से ही खरीदारी कर रहे हैं। इसके अलावा सरकार ने गेहूं पर तत्काल प्रभाव से स्टॉक लिमिट लगाई हुई है, जो कि 31 मार्च 2025 तक लागू रहेगी। चालू रबी विपणन सीजन 2024-25 में प्रमुख उत्पादक राज्यों से दो सौ छियासठ लाख टन गेहूं की खरीद न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी पर हुई है, जो कि पिछले सीजन 2023-24 में 260.71 लाख टन से ज्यादा है। खपत का सीजन होने के कारण गेहूं उत्पादों में मांग बनी रहेगी। आज की आवक 5000 बोरियों की रही, जबकि पिछले कारोबारी दिन में ये 6000 बोरियों की थी। दिल्ली में यूपी और राजस्थान के मिलों के लिए गेहूं की कीमतें 2680 से दो रुपये प्रति क्विंटल हो गई हैं। दाहोद में मिल क्वालिटी का गेहूं 2675 रुपये प्रति क्विंटल और बाजार में भी यही कीमत रही। जूनागढ़ में गेहूं की कीमतें 2700 से 2900 रुपये प्रति क्विंटल रही, जबकि आवक 300 बोरियों की हुई। राजकोट में गेहूं की कीमतें 2500 से 3000 रुपये प्रति क्विंटल रही और आवक 1000 बोरियों की हुई। तो दोस्तों, ये थी आज की ताज़ा जानकारी और विश्लेषण गेहूं की कीमतों पर। अगर आपको हमारा यह विश्लेषण पसंद आया हो तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।